हेलो दोस्तों, मैं ऋषि आनंद आप लोगों का स्वागत करता हूं मेरे ऑफिशियल YouTube Channel पर जिसका नाम है Vedic ganit. तो दोस्तों ये quantitative aptitude by Arun Sharma solution series second चल रही है और इस सीरीज़ में आपको नंबर सिस्टम का सॉल्यूशन करवा रहा हूँ मैं। और जैसे कि नंबर सिस्टम का भी शुरू हो चुका है और ये लेवल टू शुरू हो चुका है नंबर सिस्टम का। तो नंबर सिस्टम का लेवल टू शुरू हो चुका है और ये लेवल टू का ये पार्ट सेवनटीन है। टोटल नंबर सिस्टम का ये पार्ट सेवनटीन है और इस पार्ट में आपको क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू से लेके क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री तक के सॉल्यूशन देखने को मिलने वाले हैं। मतलब क्या है कि यहाँ पे मैंने कुछ क्वेश्चंस को छोड़ दिए हैं जो कि मैंने पहले भी करवा रखा है, जस्ट उसका क्या रिपीट है, तो आप वहाँ से भी जाके देख सकते हो उन सबका सॉल्यूशन। सेम क्वेश्चन था, बस उसको थोड़ा सा रिपीट किया है, तो, तो उन सारे क्वेश्चंस को मैंने स्किप कर दिए यहाँ पे। तो टोटल क्वेश्चंस यहाँ पे आएंगे ट्वेंटी टू से लेकर थर्टी थ्री में कितने क्वेश्चंस आ जाएंगे आपको, दस क्वेश्चंस के सॉल्यूशन आ जाएंगे। ठीक है, तो जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया कि लेवल टू शुरू हो चुका है, तो क्वेश्चंस अच्छे अच्छे लेवल के हैं, तो बहुत ध्यान से देखिएगा इस इन सारे क्वेश्चंस को। आ, अगर आप SSC CGL का प्रिपरेशन करें या फिर CHSL का या फिर cpo एग्जामिनेशन का, या फिर हो जाए हो सकता है आप ibps bank po/clerk examination का प्रिपरेशन करो या फिर sbi bank po/clerk का, या फिर cat mat xat examination का, किसी भी एग्जामिनेशन प्रिपरेशन कर रहे हैं ना, तो ये टॉपिक काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। देखिए ibps bank po/clerk के एग्जामिनेशन और नंबर सिस्टम से नहीं पूछा जाता, लेकिन आपको बेसिक की बेस की जानकारी होनी चाहिए, क्योंकि आप उस चीज़ को हो सकता है यूज़ करके कहीं पे भी इम्प्लीमेंट करके दूसरे क्वेश्चंस को हल कर सको। ठीक है, तो इसके रिगार्डिंग मैं बोल रहा हूँ कि ibps bank po/clerk वालों के लिए भी ये इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये बेसिक चीज़ है नंबर सिस्टम की। ठीक है ना, साथ ही साथ जो cat mat xat examination preparation कर रहे हैं उनके लिए तो खैर इंपॉर्टेंट है ही, और कोई भी हो गया जैसे रेलवे का प्रिपरेशन कर रहे हैं, रेलवे के एग्जामिनेशन का प्रिपरेशन कर रहे हैं, या फिर कोई भी competitive examination का, तो नंबर सिस्टम बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है और इससे क्वेश्चन जो है ना पूछे ही जाते हैं। ठीक है ना, तो आ, ये उस हिसाब से ये टॉपिक जो है काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तो टेलीग्राम का चैनल जो मेरा है, टेलीग्राम का जो ग्रुप है, उसका आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, आप वहां से डाउनलोड, वहां से आप मेरे साथ जुड़ सकते हो। और डायरेक्ट क्लिक करके आप मेरे साथ टेलीग्राम के ग्रुप में भी जुड़ सकते हो। वहाँ पे आपको कोई भी वीडियोस की नोटिफिकेशन मिल जाया करेगी, या फिर मैं इस वीडियो का आपको पीडीएफ भी डालूंगा। तो ये सब टेलीग्राम का ग्रुप हो गया या फिर व्हाट्सएप का ग्रुप हो गया, उसका दोनों का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में होगा, तो वहाँ पे मैं इस वीडियो का पीडीएफ भी डाल देता हूँ, वहाँ से भी डाउनलोड कर सकते हो। साथ ही साथ इस वीडियो का जो पीडीएफ है ना वो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहाँ से भी डाउनलोड करके अपने फ्यूचर रेफरेंस के लिए रख सकते हो। ठीक है ना, तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ यार लाइक ज़रूर कर देना और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर ज़रूर करना। और अगर आप इस चैनल पर नए हैं और आपको लगता है कि आपके लिए बेनिफिशियल है तो यार सब्सक्राइब भी ज़रूर कर देना। ठीक है, तो चलिए लेट नहीं करते हैं, एक एक करके क्वेश्चन लेते हैं, उनका सॉल्यूशन देखते हैं।
हाँ तो दोस्तों पहला सवाल आपके स्क्रीन पर है, ट्वेंटी टू नंबर सवाल है और इस सवाल में आपको क्या बोला जा रहा है कि the highest power of 990 that will exactly divide 1090 factorial. ठीक है, यहाँ पर आपको बोला जा रहा है कि 990 का सबसे हाईएस्ट पावर क्या होगा जिससे कि हमारा जो है 1090 फैक्टोरियल जो है ना आसानी से डिवाइड हो जाए। क्लियर है बात? देखिए इस तरह के क्वेश्चन मैंने पहले भी करवा रखे, लेकिन वहां पे जो करवाया ना थोड़ा सा अलग तरीके से करवाया, तो उसी कंसेप्ट को हम लोग यहाँ पे भी यूज करेंगे। देखो सवाल में कह क्या रहा है कि हमारे पास अगर फैक्टोरियल में देखा जाए 1090, ठीक है फैक्टोरियल है, इसको मैं डिवाइड करूंगा कितने से, 990 से, तो 990 का क्या पावर होगा, हाईएस्ट पावर, जिससे कि हमारा 1090 जो है ना फैक्टोरियल वो क्या हो जाए, डिवाइड हो जाए आसानी से। तो 1090 का फैक्टोरियल का मतलब क्या होता है, मतलब क्या है कि 1 इंटू टू फैक्टोरियल का मतलब आप समझते होगे इंटू थ्री, और ये सो ऑन चलता जा रहा है, ये भाई साहब कहाँ तक जा रहा है, ये भाई साहब जाएगा आपको 1090 तक जाएगा। और इसको जो गुना करेंगे जो रिजल्ट आएगा उसको 990 से क्या होना चाहिए कि हाईएस्ट पावर हमको देखना है कि वो आसानी से डिवाइड हो जाए। समझ गए आप मेरी बातों को? ठीक है, 990 का फैक्टोरियल बोला जा रहा है यहाँ पे। ठीक है, तो देखो 990 जो है ना ये अभी प्राइम फैक्टर में नहीं जुटा हुआ है, तो सबसे पहले हम इसको प्राइम फैक्टर में तोड़ देते हैं। तो 990 को आप कैसे लिख सकते हो, 990 को मैं ऐसे लिख सकता हूँ 99 इंटू टेन, कोई दिक्कत है यहाँ तक नहीं है ना, 9 into eleven into two into five लिख सकते हैं। अच्छा इसको मैं लिख सकता हूँ थ्री का square into two into five into eleven. तो एक चीज़ आप देखना यहाँ पे ध्यान से देखना, मैंने सारा यहाँ पे नहीं लिखना लिखा है, लेकिन आप इसको आ, आ, सोचने की कोशिश करना कि तीन से डिवाइड होने वाले यहाँ पे क्या होंगे, बहुत सारे अंक होंगे होंगे ना। उसी प्रकार से दो से भी डिवाइड होने वाले बहुत सारे अंक होंगे, उसी तरह से पाँच से भी डिवाइड होने वाले बहुत सारे अंक होंगे। लेकिन अगर मैं इन तीनों से कंपेयर करूं 11 को, तो 11 से डिवाइड होने वाले अंक ऑब्वियस सब बात है क्या होगा, कम होगा। जितने तीन के होंगे, जितने दो के होंगे, जितने पाँच के होंगे, उतने 11 के नहीं होंगे। ठीक है, अब हम लोग क्या करते थे, जब नंबर ऑफ जीरोस निकालते थे, या इससे पहले जो हम लोगों ने किया जो प्राइम फैक्टर के होते थे, तो वहाँ पे हम क्या कोशिश करते हैं, फॉर एग्जांपल में लेके चलो हम क्या नंबर जीरोस निकालते थे। इससे पहले वाले, पहले भी इस तरह के सवाल आ रखे हैं, मैंने आपको वहाँ पे बताया होगा कि नंबर ऑफ जीरो जब निकालते थे तो हम उसमें देखते थे पाँच और दो पे डिपेंड करता था नंबर ऑफ जीरोस कितने होंगे, मतलब उसमें कितने आ, कितने कितने नंबर ऑफ टू हैं और कितने नंबर ऑफ फाइव हैं, उस पर डिपेंड करता है कि आ, कितने नंबर ऑफ जीरोस होंगे। लेकिन वहाँ पाँच का जो अंक होता है ना वो कम होता है, इसका मतलब फुल्ली वो किस पे डिपेंड करता है, आपको पाँच पे डिपेंड करता है कितने नंबर ऑफ जीरोस होंगे। उसी प्रकार से यहाँ पे इलेवन पे डिपेंड कर रहा है कि कितने एन का पावर ए नौ सौ नब्बे का कितना पावर होगा जो कि दस नब्बे को वो डिवाइड कर ले। तो हम लोग यहाँ पे चलिए अब इसको सॉल्व कर लेते हैं, कैसे सॉल्व होगा इस शॉर्टकट से। दस नब्बे को हम लोग ग्यारह से डिवाइड करेंगे, तो इसको ग्यारह से हम डिवाइड करते हैं तो ये कितने से डिवाइड हो जाएगा, ये नाइन्टी नाइन से हो जाएगा ना। देखिए ग्यारह निन्यानवे और फिर से सौ आ जाएगा, तो मतलब कितना हो जाएगा, निन्यानवे हो जाएगा। और जो निन्यानवे आया उसको फिर से ग्यारह से डिवाइड करो तो ग्यारह, ये नाइन से हो जाएगा, ठीक है। अब इसके बाद नौ को हम लोग ग्यारह से डिवाइड नहीं कर सकते। अब दोनों को जोड़ दो, अब दोनों को जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा ये एक सौ आठ। मतलब एक सौ आठ अगर हम एन का पावर लेते हैं, हाईएस्ट पावर यही होगा एक सौ आठ, जिससे कि हमारा क्या है दस नब्बे फैक्टोरियल क्या हो जाएगा, डिवाइड हो जाएगा। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा हमारा, सी ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ से करेक्ट हो जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए अब अगला सवाल देखते हैं हम लोग। हाँ तो दोस्तों अगला सवाल आपके स्क्रीन पर है। सेम उसी तरह का सवाल है जैसा हमने प्रीवियस वाला बताया था, लेकिन वहाँ पे हमने उसको तोड़ दिया था क्योंकि वो बड़ा था, तो यहाँ पर ये छोटा है तो इसको तोड़ने की ज़रूरत नहीं है, अदरवाइज आप इसको भी तोड़ के कर सकते हो। देखो तोड़ के ही कर लो तो ज़्यादा बेटर होगा। यहाँ पर क्या बोला जा रहा है, if factorial 146 is divisible by 6 to the power 9 n then find the value of n, maximum value of n। तो यहाँ पे भी n का वैल्यू निकालना है, मैक्सिमम वैल्यू। तो यहाँ पर क्या लिखेंगे, 146 फैक्टोरियल में है, तो फैक्टोरियल का मैंने मतलब आपको बता रखा पिछले सवाल में क्या होता है, 6 टू द पावर एन। तो यहाँ पर अगर मैं 6 को अगर तोड़ता हूँ प्राइम फैक्टर्स में, तो 6 को अगर जब मैं प्राइम फैक्टर में तोड़ूंगा तो कितना हो जाएगा, टू इंटू थ्री। फिर वही बात आ गई घूम के, टू के तो बहुत सारे हो जाएंगे डिविजिबल यहाँ पे नंबर, लेकिन तीन के क्या होंगे, कम ही होंगे। तो हम लोग चलो तीन का भी निकाल लेते हैं। तो तीन के निकालने के लिए हम लोग क्या करेंगे, 146 को हम लोग तीन से डिवाइड करेंगे। तो तीन से जब हमने डिवाइड किया तो ये कितना हो जाएगा, ये आ जाएगा थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, तीन आठ चौबीस, ठीक है। फोर्टी एट को फिर से तीन से डिवाइड करेंगे तो कितना हो जाएगा, सोलह, सोलह तीन अड़तालीस होता है ना, सोलह को फिर से डिवाइड करेंगे तीन से तो कितना आ जाएगा यहाँ पे पाँच, पाँच एक बार और आपको तीन से चला जाएगा, एक हो जाएगा, ठीक है। सबको जोड़ दो, छः छः बारह आठ बीस हो जाएगा। इन सबको मैं प्लस करके लिख रहा हूँ यहाँ पे, ठीक है, इन सबको प्लस करके इस साइड लिख दे रहा हूँ। कितना आठ दो दस चार चौदह, चौदह और पाँच कितना उन्नीस और एक बीस हो जाएगा, जीरो हो गया, चार पाँच छः और एक क्या हो जाएगा यहाँ पे सात हो जाएगा, मतलब सेवनटीन जब सेवेंटी जब हमारा एन का पावर आएगा तो वो आसानी से हमारा क्या हो जाएगा, डिविजिबल हो जाएगा वन फोर्टी सिक्स फैक्टोरियल। तो बी ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ से करेक्ट हो जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए अगला सवाल देखते हैं। हाँ तो दोस्तों अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर है। यहाँ पर क्वेश्चन जो दे रखे गए हैं आपको वो उसमें ये लिखा हुआ है, the last two digits in the multiplications of 35 into thirty four into thirty three thirty two thirty one so on कहाँ तक जा रहा है आपको, 26 तक जा रहा है। तो आप देखोगे यहाँ पे ये सब क्या मल्टीप्लिकेशन में, इस बात का ध्यान देना, सारा क्या आपको मल्टीप्लिकेशन में है, क्लियर है, ये सारा क्या आपको मल्टीप्लिकेशन में है, समझ गए? तो यहाँ पर हमसे पूछा जा रहा है लास्ट टू डिजिट में मल्टीप्लिकेशन अगर करते हैं तो लास्ट टू डिजिट क्या होगा, ठीक है। तो देखो सिंपल सा बात है, यहाँ पे फिर से किस पे डिपेंड कर रहा है, पाँच और आ, दो पे, कितने पाँच और दो होंगे। तो आप देखो ना यहाँ से यहाँ से भी एक पाँच निकल के आ जाएगा, यहाँ से भी पाँच निकल के आ जाएगा, दो पाँच तो यहाँ से निकल के आ गया, और यहाँ से भी आपको दो निकल के आ जाएगा, और दो तो आपको यहाँ से भी एक निकल के आ जाएगा, आएगा ना, यहाँ से भी आएगा और यहाँ से भी दो आ जाएगा। मतलब हमारे पास दो पाँच है, तो दो पाँच है तो ऑब्वियस सा बात है कि लास्ट का जो टू डिजिट होगा ना पक्का जीरो ही होगा। इसका कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा हमारा, ए ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब अगला सवाल देखते हैं। हाँ तो दोस्तों अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर है। यहाँ पे बोला क्या जा रहा है, the expression three thirty three to the power five fifty five plus five hundred fifty five to the power three thirty three is divisible by. देखिए हमने यहाँ करना क्या है कि triple three to the power कितना आपको है, ठीक है, plus triple five to the power कितना यहाँ पे आपको ट्रिपल थ्री है, ठीक है। तो इस डिविजिबल बाय इनमें से कितने से क्या है डिविजिबल है। तो अगर मैं इसको तोड़ता हूँ, मैं इसको ऐसे लिख सकता हूँ, यहाँ पर इसको ऐसे भी तो लिख सकते हैं ना, देखिएगा ध्यान दीजिएगा यहाँ पे three into triple one to the power कितना हो जाएगा, पचपन हो जाएगा, ठीक है, और plus five into triple one हो जाएगा। बस इसको थोड़ा सा तोड़ दिया आपने। तो अगर आप ये ध्यान से देखोगे तो अगर मैं सब एक एक करके लेता हूँ, देखो ये थर्टी सेवन से ना डिविजिबल है आसानी से, ठीक है, ये थर्टी सेवन से डिवाइड हो जाएगा। एक तो ये थर्टी सेवन से आपको डिवाइड हो जाएगा, दूसरा क्या है दो से भी डिवाइड हो जाएगा। दो से कैसे डिवाइड होगा आप देख सकते हैं, थ्री का पावर कितना है यहाँ पर फाइव फिफ्टी फाइव है। अगर मैं यूनिट डिजिट की सिर्फ देख रहा हूँ, यूनिट डिजिट देख रहा हूँ तो तीन है यहाँ पे, तो तीन का पावर अगर पाँच यहाँ रखते हैं तो ये कितना हो जाएगा three to the power one, यहाँ से जो बेस में आएगा three to the power one का आएगा। और यहाँ पे पाँच का कितना ही पावर रखो, यूनिट डिजिट में कितना होता है पाँच ही आता है, पाँच तीन कितने हो जाएंगे आठ, मतलब यूनिट प्लेस पे कितना आ जाएगा आपको आठ आएगा। तो यूनिट प्लेस पे आठ आएगा तो इसका मतलब वो भी दो से क्या होगा डिविजिबल हो जाएगा आसानी से। क्लियर है, दो से भी डिविजिबल है, सैंतीस से भी डिविजिबल है। अब तीन से चेक कर लेते हैं, तीन से भी चलो चेक कर लेते हैं। तो तीन से चेक करने के लिए हमें क्या करना पड़ता है डिविजिबिलिटी के लिए, तो सबको हम लोगों को क्या करना पड़ता है जोड़ देना होता है। तो अगर मैं इसको जोड़ देता हूँ पाँच सौ पचपन को, तो पाँच सौ पचपन को जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा यहाँ पे पंद्रह, और यहाँ पे ट्रिपल थ्री को जोड़ देता हूँ, तीन तीन नौ, तीन तीन छः तीन नौ, कितना आ जाएगा चौबीस। क्या ये तीन से डिविजिबल है? हाँ आसानी से तीन से डिविजिबल है। तो इसका मतलब ये बी भी क्या हो जाएगा, इसका बी से भी डिविजिबल होगा। इसका सही उत्तर क्या होगा ऑल ऑफ दीज, तो डी ऑप्शन क्या आ जाएगा यहाँ से करेक्ट हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो फ्रेंड्स आई होप आपको ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। चलिए बढ़ते हैं अपना अगला सवाल देखते हैं हम लोग।
हाँ तो दोस्तों अगला सवाल आपके स्क्रीन पर है। अगला सवाल क्या है, if we add the square of the digits digit in the tens place of the uh, positive two digit number to the product of the digits of the that number, we shall get 52, and we add the square of the digit in the unit place uh, to the same product of the digits, we shall get 117. Find the two digit number. ठीक है, यहाँ पर क्या बोला जा रहा है ना कि अगर मैं दो डिजिट का जो स्क्वायर, देखो यहाँ पर if we add the square of the digits in the ten place of positive two digit number, अगर मेरे पास एक पॉजिटिव टू डिजिट नंबर है, मैं करते चल रहा हूँ सवाल को, एक्स वाई क्या है मेरे पास एक पॉजिटिव टू डिजिट नंबर है। अब इसमें बोला क्या जा रहा है, if we add the square of the digit in the tens place, tens place पे कौन सा डिजिट है, वाई है। यहाँ पर क्या लिखेंगे हम लोग, if we add the square the digit of tens place, sorry tens place पे कौन है आपका, एक्स है, वाई नहीं एक्स है, एक्स स्क्वायर, उसका स्क्वायर ले लिया, positive two digit number to the product of the digit, अब इसके प्रोडक्ट से मैंने ऐड कर दिया, ये बोल रहा है product of the two digit number, we shall get 52, क्या निकलता है मेरा 52 निकलता है। अब क्या बोल रहा है, if we add the square of the digit in the unit place, unit place पे कौन सा आपका वाई है, तो यूनिट प्लेस का बोल रहा है कि square of the unit place of the digit. अब उसके बाद क्या करें, unit place to the same product of the digit, same product, उसी तरह से उसी डिजिट का सेम प्रोडक्ट, तो हमें कितना मिलता है 117 मिलता है। तो find the two digit number, तो हमें यहाँ पे दो डिजिट नंबर यहाँ पे हमें बताना है। ठीक है, तो एक एक करके ऑप्शन से इस क्वेश्चन को सॉल्व करना तो ये आसानी से हल हो जाएगा। ठीक है, तो एक एक करके हम लोग ऑप्शन से हल करते हैं, तो सबको आप ट्राई करना। वैसे मैं आपको जवाब बताता हूँ इसका सी होगा, तो 49 को सबसे मैंने मैं ट्राई करता हूँ। अगर एक्स वाई की जगह पे हमारा क्या 49 है, यहाँ पर अगर मैं सबसे पहले इसको ट्राई करना चाहता हूँ तो एक्स स्क्वायर कितना हो जाएगा, ये 16 हो जाएगा, और नौ चौक कितना हो जाएगा 36, यही हो ना, नौ चौक 36 हो जाएगा, दोनों को मल्टीप्लाई बोल रहा है, दोनों को जोड़िएगा तो देखिए बावन ही आएगा, आएगा ना। और वाई का स्क्वायर कर लेते हैं यहाँ पर, मतलब यूनिट प्लेस का तो 81 हो गया, और ये कितना हो जाएगा 36 हो जाएगा, दोनों को जोड़िएगा तो आपका क्या है 117, मतलब क्या है कि सी ऑप्शन जो हमने चूज किया था वो क्या आपका सही उत्तर है। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं अपना अगला सवाल देखते हैं। हाँ तो दोस्तों अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर है। अगला सवाल क्या है, the sum of the digits of the three digit number is 170, eh, sorry 17. The sum of digits of the three digit, digit number is 17 and the sum of the square of its digit is 109. If we subtract 495 from that number, we shall get the number consisting of the same digit digits written in the reverse order. Find the number. देखिए इस सवाल क्या बोला है, तीन डिजिट का नंबर है, अगर हम उसको जोड़ते हैं तीनों डिजिट को तो हमारा सम कितना आता है 17 आता है। अगर हम उसके स्क्वायर को जोड़ते हैं तो हमारा सम आएगा 109।
अगर हम if you subtract four ninety five, अगर हम उस नंबर से 495 को सब्ट्रैक्ट करते तो नंबर क्या होता है, उसके डिजिट क्या हो जाएंगे, रिवर्स हो जाएंगे। ठीक है, रिवर्स ऑर्डर में फिर से वही नंबर आ जाएगा हमारा। तो फाइंड द नंबर, तो हमें यहाँ पे नंबर बताना है। ठीक है, तो देखो इसमें कुछ करना कुछ नहीं है, इसमें चुपचाप क्या करना, ऑप्शन के थ्रू जाना। तो ऑप्शन बी को हम सेलेक्ट करते हैं सबसे पहले तो। ठीक है, सारे ऑप्शन को आप सेलेक्ट करके देख लेना। तो बी ऑप्शन क्या होगा यहाँ पे सही उत्तर, इसलिए मैं बी को ही आपको देख के बता रहा हूँ कैसे जांचना है। क्या बोल रहा है सबसे पहले, sum of three digit is seventeen, तो eight plus six plus three, आठ दो दस चार चौदह तीन सत्रह हो गया भाई। पहला तो हमारा सेटिस्फाई कर गया। दूसरा देखते हैं स्क्वायर, स्क्वायर लेते हैं तो एट का स्क्वायर कितना हो जाएगा चौंसठ, सिक्स का स्क्वायर हो जाएगा आपको छत्तीस, और इसका क्या हो जाएगा नौ। इन सबको जोड़ोगे तो देखना छः तीन नौ एक दस, हाँ आ ही जा रहा है। तो ये क्या हो जाएगा आपका एक सौ नौ, एक सौ नौ, ये भी सेटिस्फाई कर गया। अब क्या बोल रहा है कि अगर हम उससे फोर नाइन्टी फाइव माइनस करेंगे तो रिवर्स हो जाएगा। तो एट सिक्सटी थ्री में से हमें कितना माइनस करना, four ninety five, four ninety five minus किया तो ये आ जाएगा आठ, और ये क्या हो जाएगा आपका पाँच हो जाएगा ना, नौ चार हो जाएगा, सॉरी छः हो जाएगा, पंद्रह हो जाएगा ना, नौ छः पंद्रह, हाँ ठीक है, और यहाँ चार तीन हो जाएगा। देखिए रिवर्स हो गया ना, इसका ठीक रिवर्स हो गया। इसका मतलब हम लोगों ने जो हम लोगों ने जो ऑप्शन चुना था बी, वो क्या हो जाएगा यहाँ से करेक्ट हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए अब अगला सवाल देखते हैं। हाँ तो दोस्तों अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर है, find the number of zeros in the product. ठीक है, इस नंबर में हमें कितने नंबर ऑफ जीरोस होंगे ये चीज़ हमें बताना है। तो पहले भी मैंने आपको बताया है कि नंबर ऑफ जीरोस जो होते हैं ना वो किस पे डिपेंड करता है, पाँच और दो पे। अब पाँच और दो पे तो होता है, लेकिन हमने ये देखा है कि जब भी इस तरह का फैक्टोरियल होता है या कोई भी नंबर होता है ना, तो उसमें दो जो होते हैं ना बहुत सारे होते हैं। ठीक है, तो दो जब बहुत सारे होते हैं, लेकिन हमें पेयर चाहिए, किसका किसका पेयर चाहिए, पाँच और दो का चाहिए। तो हमने सबसे पहले ध्यान देना होता है पाँच और दो के कितने पेयर बन रहे हैं। तो खाली दो के आने से भी नहीं होता है, दो के साथ हमें कौन सा चाहिए, पाँच चाहिए। तो पाँच जो होता है ना वो क्या होता है, कम होता है। तो ये डिपेंड करता है नंबर ऑफ जीरोस कितने होंगे वो किस पे डिपेंड करता है, आपको पाँच पे डिपेंड करता है। तो हम किस पे ध्यान देंगे, पाँच पे ध्यान देंगे। ठीक है, तो हमें ये देखना है कि पाँच कहाँ पे सबसे ज़्यादा होगा। ठीक है, तो अगर मैं यहाँ से यहाँ तक देखूँ तो यहाँ से यहाँ तक मैं खाली दो होगा, लेकिन पाँच नहीं होगा। पाँच कहाँ से कहाँ आना शुरू होगा, तो देखो जितना नीचे डिजिट है ना उतना ही उसका क्या है, पावर है। तो पाँच का पावर कितना हो जाएगा, पाँच हो जाएगा, एकदम होगा। ठीक है, अब इसको छः आएगा, सात आएगा, फिर आठ आएगा, फिर नौ आएगा, फिर दस आएगा। तो उतना हमको उससे मतलब नहीं है, दस पे हमको आ जाना। दस टू द पावर कितना हो जाएगा, दस हो जाएगा। क्लियर है यहाँ तक बात आपको? ठीक है, अब इसी तरह ये चलता जाएगा, ये कहाँ तक आएगा आपको, पंद्रह आएगा। पंद्रह टू द पावर कितना हो जाएगा, पंद्रह हो जाएगा, हो जाएगा ना भाई। ऐसे ही चलता जा रहा है और ये कहाँ तक जा रहा है आपको, सौ तक जा रहा है। सॉरी मल्टीप्लिकेशन का साइन है, ये कहाँ तक जा रहा है आपको, सौ तक जा रहा है। क्लियर है, ये सौ टू द पावर कितना चला जा रहा है, सौ चला जा रहा है। ठीक है ना, तो देखो यहाँ से देखना, हमें पाँच का कितना होना चाहिए उस पर डिपेंड कर रहा है। तो आप अगर गौर से देखोगे तो यहाँ से अगर आप निकालोगे तो कितने आ रहे हैं, पाँच पाँच आ रहे हैं, पाँच कितना बार आ रहा है, पाँच बार आ रहा है, तो पाँच यहाँ से पाँच हो गया, हमको पाँच पे देखना है, ध्यान देना। फिर उसके बाद अगर आगे बढ़ोगे तो यहाँ पर पाँच, टेन को कितना लिख सकते हैं हम लोग, टेन को हम लोग लिख सकते हैं फाइव इंटू टू। तो फिर से यहाँ पे देख रहे हैं कि दस बार आ रहा है पाँच, ठीक है, हमें पावर पे सिर्फ ध्यान देना। अब यहाँ से पंद्रह पे जाओगे तो पाँच दिया पंद्रह, तो फिर से कितना बार आ रहा है, पंद्रह बार ही आ रहा है। क्लियर है। अब उसके बाद अगर किस पे जाओगे, बीस पे जाओगे तो पाँच चौक बीस होता तो वहाँ पे बीस ही बार आ रहा है पाँच, ठीक है। अब उसके बाद हम बीस के बाद अगर आगे बढ़ते हैं, ध्यान देना बीस के बाद जाओगे तो सीधा कौन सा आएगा आपको, पच्चीस आएगा। अब पच्चीस पे गौर करने वाली बात है, उसका पावर कितना जाएगा, पाँच हो जाएगा। लेकिन पच्चीस पे अगर आप गौर करोगे तो पच्चीस में क्या होगा, पाँच का स्क्वायर हो जा रहा है, इंटू क्या हो रहा है, पच्चीस हो रहा है, पच्चीस दूना कितना हो जाएगा, पचास, मतलब सीधा कितनी बार आ जाएगा यहाँ पे, पचास आ जाएगा। कितना बार आ जाएगा, पचास आ जाएगा, ठीक है। तो ऐसे ही करते हुए लेके चलना है हमें, ठीक है। समझ रहे हो मेरी बातों को, एक एक करके हम लोग कैसे जा रहे हैं, पाँच पे हमें ध्यान देना। अब इसके बाद जाओगे तो कितना आएगा आपको, तीस आ जाएगा। फिर उसके बाद आगे बढ़ोगे तो ये आ जाएगा आपको पैंतीस, फिर उसका चालीस, फिर उसके बाद पैंतालीस, फिर उसके बाद जाओगे तो ये आ जाएगा सौ, और फिर उसके बाद आ जाएगा आपको पचपन। ऐसे ही करते जाओगे तो ये आ जाएगा साठ, और साठ के बाद आ जाएगा आपको पैंसठ, और फिर हो जाएगा सत्तर, सत्तर के बाद आपको आएगा डेढ़ सौ, डेढ़ सौ के बाद आ जाएगा अस्सी, फिर पिचासी, और ऐसे ही सो ऑन ये चलता जाएगा, ये आ जाएगा नब्बे, फिर नाइन्टी फाइव, और फिर हम लोग कहाँ पे आ जाएंगे, सौ पे आ जाएंगे, जहाँ पे आपको सौ का भी क्या हो जाएगा आपको पाँच का यहाँ पे स्क्वायर होगा ना, पच्चीस चौक सौ होता है ना, तो यहाँ पर भी कितना आ जाएगा आपको दो सौ। क्लियर है। इन सबको जोड़ देंगे, अगर जोड़ेंगे तो हमारा कितना निकल के आ जाता है, तेरह सौ, मतलब तेरह सौ क्या होंगे यहाँ पे, जीरोज होंगे, ठीक है। जितने पाँच होंगे, क्योंकि दो तो हमारे पास बहुत सारे होते हैं, डिपेंड किस पे करता है हमारा, कितने नंबर ऑफ जीरोज होंगे वो पाँच पे डिपेंड करता है। तो पाँच यहाँ पे कितने आ जाएंगे, तेरह सौ, मतलब तेरह सौ क्या होंगे यहाँ पे, जीरो होंगे। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा हमारा, यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ से करेक्ट हो जाएगा। क्लियर है बात, समझ गए इस सवाल को। चलिए अब आगे बढ़ते हैं हम लोग, अगला सवाल करते हैं। हाँ तो दोस्तों अगला सवाल आपके स्क्रीन पर है। अगला सवाल क्या है, find the pair of natural numbers whose greatest common divisor is five. GCD कितना है यहाँ पर आपका, जीसीडी आपको, जीसीडी यहाँ पर आपका है five and LCM multiple is one hundred five है, ठीक है। देखो यहाँ पर क्या बोला है, हमें पेयर बताना है नेचुरल नंबर्स का, जो हमारे पास चार ऑप्शन दे रखे गए हैं, जिनका जीसीडी कितना आना चाहिए, पाँच आना चाहिए, और एलसीएम कितना आना चाहिए, एक सौ पाँच आना चाहिए, मतलब दोनों ही पेयर का आना चाहिए। मतलब क्या है कि पाँच और एक सौ पाँच का जीसीडी आपको आएगा कितना, पाँच आएगा, और एलसीएम कितना आना है, पाँच और एक सौ पाँच का पाँच आना, एक सौ पाँच आना चाहिए, और पंद्रह पैंतीस का भी वही चीज़ आना चाहिए। तो यहाँ पर अगर आप देखने जाओगे तो ए का जो है ना, ए का जो ऑप्शन है, ए वाले ऑप्शन में इनका अगर मैं देखूँ पाँच और एक सौ पाँच का, तो जीसीडी कितना आता है, जीसीडी इनका आएगा आपको पाँच आएगा, ठीक है। और पंद्रह पैंतीस का अगर आप एलसीएम लोगे ना तो एक सौ पाँच आएगा, ठीक है। लेकिन बाकी जितने भी और ऑप्शंस हैं उनमें ये चीज़ नहीं होता है, ठीक है। अगर हम ये चीज़ देखें यहाँ पर, ये दोनों तो ठीक है, ये दोनों यहाँ पे क्या है, ठीक है, लेकिन पाँच और बीस का देखोगे ना तो पाँच और बीस का आपको जीसीडी भी आ जाएगा पाँच, ठीक है, लेकिन एलसीएम एक सौ पाँच नहीं होता, तो इस वजह से हमारा डी ऑप्शन क्या होगा, रॉन्ग होगा। बाकी अगर इसका भी एलसीएम हो सकता होता तो इसका भी ये जवाब हो सकता, तो इसलिए इसका जवाब कौन सा होगा आपको, ए ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ पे, इसका सही उत्तर हो जाएगा। क्लियर है ना बात। चलिए अब अगला सवाल देखते हैं। हाँ तो दोस्तों अगला सवाल आपके स्क्रीन पर है। अगला सवाल क्या, find the denominator of an irreducible fraction is greater than the numerator by two. If you reduce the numerator of the reciprocal fraction by 3 and subtract the given fraction from the resulting 1, we get 1 by 15. Find the given fraction. ठीक है, यहाँ पर क्या बोला जा रहा है कि denominator of an irreducible fraction is greater than the numerator by 2। यहाँ पर हमारे पास एक इररिड्यूसिबल फ्रैक्शन है, ठीक है, जिसका न्यूमरेटर जो है ना वो डिनोमिनेटर से, सॉरी यहाँ पर क्या बोला जा रहा है, द डिनोमिनेटर ऑफ, डिनोमिनेटर जो है फ्रैक्शन का, इरिड्यूसिबल फ्रैक्शन का, उसका न्यूमरेटर से दो क्या है, ज़्यादा है, ठीक है। समझ रहे मेरी बात को। यहाँ पर देखिए फिर से मैं आपको बता दे रहा हूँ, the denominator of irreducible fraction is greater than, वो न्यूमरेटर से जो है ना दो क्या आपको डिनोमिनेटर ज़्यादा है, मतलब न्यूमरेटर से डिनोमिनेटर जो होगा ना वो क्या आपको दो ज़्यादा है। ये हमारे पास क्या है, इररिड्यूसिबल फ्रैक्शन है, ये ना इररिड्यूसिबल फ्रैक्शन है। क्लियर है, यही चीज बोलना चाह रहा है। अब बोल क्या रहा है कि if we reduce the numerator of the reciprocal fraction, अब इसी का मैं रेसिप्रोकल ले लेता हूँ, रेसिप्रोकल फ्रैक्शन ले लेता हूँ, और if we reduce the numerator of the reciprocal fraction by three and subtract the given fraction from the resulting one, we get one by fifteen, find the given fraction. ठीक है, तो यहाँ पर हमारा रिजल्टिंग क्या आ जाता है, अगर मैं फिर से उसके साथ सब्ट्रैक्ट करता हूँ तो मेरा रिजल्टिंग कितना आता है यहाँ पे वन बाई फिफ्टीन आता है। तो हमसे पूछा जा रहा है कि वो फ्रैक्शन कौन सा होगा। क्लियर है बात, यही चीज़ पूछा जा रहा है। चलिए हम देख लेते हैं यहाँ पर अगर मैंने ये ये ऑप्शन चूज़ किया है, बी वाला ऑप्शन, ऑप्शन के थ्रू ही जाना आप भी, तो बी ऑप्शन अगर मैंने चूज़ किया है तो हमारे पास जो फ्रैक्शन है वो कितना थ्री बटे में फाइव है। ठीक है, अब क्या बोल रहा है कि थ्री बटे में फाइव है, अगर मैं पहला वाला लाइन पढ़ूँ तो इस पर ये फिट बैठता है, आप देखना ध्यान से, the denominator of the irreducible fraction is greater than by numerator by two, तो तीन में बस आप जब दो जोड़ोगे तो कितना आ जाएगा, पाँच आ जाएगा, तो मतलब फिट बैठ रहा है। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं, If we reduce the numerator of the reciprocal, मतलब इसकी रेसिप्रोकल की बात हो रही, तो इसका अगर मैं रेसिप्रोकल लूँ तो इसका रेसिप्रोकल कितना आ जाता है पाँच बटे में तीन। इसका रेसिप्रोकल कितना आ जाएगा पाँच बटे में तीन। रेसिप्रोकल फ्रैक्शन न्यूमरेटर को तीन से क्या कर देते सब्ट्रैक्ट कर देते, मतलब यहाँ से तीन क्या करेंगे सब्ट्रैक्ट कर देंगे, तो रिजल्ट कितना आ जाएगा हमारा टू बाई थ्री। मतलब टू बाई थ्री से जब थ्री बाई फाइव को माइनस करते, टू बाई थ्री से जब थ्री बाई फाइव को माइनस करते तो हमारा रिजल्ट कितना आना चाहिए वन बटे में फिफ्टीन आना चाहिए। तो हमसे पूछा जा रहा था कौन सा फ्रैक्शन होगा, तो चलिए इसको सॉल्व करके देखते हैं। तो पाँच दिया कितना हो जाएगा पंद्रह, ये कितना हो जाएगा दस, और ये जगह आपको नौ, तो ये आ जाएगा आपको वन बटे में फिफ्टीन, जो कि किसका आपको वन बटे में फिफ्टीन, मतलब L H S is equal to क्या आर एच एस। तो हमने जो ऑप्शन चूज किया था बी ऑप्शन, वो क्या हमारा करेक्ट ऑप्शन है। क्लियर है बात, ठीक है। तो इस क्वेश्चन को हम लोगों ने इस तरीके से सॉल्व किया ऑप्शन के थ्रू ही। तो ऑप्शन के थ्रू ही ज़्यादातर नंबर सिस्टम के क्वेश्चंस क्या होते हैं, सॉल्व होते हैं, ठीक है। चलिए अगले अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। हाँ तो दोस्तों ये इस वीडियो का अंतिम सवाल है। इस सवाल में क्या बोला जा रहा है कि a two digit number exceeds by 19 the sum of the squares of the its digit and by 44 the double product of its digit, find the number. देखो यहाँ पर क्या बोला जा रहा है कि दो हमारे पास संख्या है, ठीक है, दो डिजिट की हमारे पास क्या है संख्या है, a two digit number exceeds by 19 the sum of the square of the digits. अगर हम उसके स्क्वायर ऑफ द मतलब अगर दो डिजिट का जो हमारे पास जो नंबर है ना, ध्यान समझिएगा, दो डिजिट का जो नंबर है वो 19 से क्या करता है एक्सीड करता है। कब एक्सीड करता है, जब उसके हम लोग स्क्वायर का डिजिट्स के स्क्वायर का जब हम लोग सम लेते हैं। तो इसमें भी हमें क्या जाना पड़ेगा, ऑप्शन के थ्रू ही जाना पड़ेगा। तो सर चलो सबसे पहला वाला ऑप्शन लेते हैं बहत्तर, ठीक है। अब बहत्तर में क्या बोला जा रहा है कि बहत्तर में जो दो डिजिट है, एक तो हमारा सेवन है टेंस प्लेस पे और टू क्या हमारा वंस प्लेस पे, तो उनके स्क्वायर ले लेते हैं, sum of squares of the digit. तो इसका मैं स्क्वायर ले लूँ तो ये आ जाएगा फोर्टी नाइन और ये हो जाएगा आपको चार, ये कितना हो जाएगा फिफ्टी थ्री। फिफ्टी थ्री अगर मैं यहाँ से माइनस करूँ, एक्सीड कर रहा था ना, तो माइनस करके देखते हैं, तो माइनस करेंगे तो ये नाइन आ जाएगा और यहाँ से आ जाएगा आपका उन्नीस। तो सही है भाई, उन्नीस से क्या कर रहा है हमारा एक्सीड कर रहा है, हाँ भाई उन्नीस से हमारा क्या कर रहा है एक्सीड कर रहा है। चलिए दूसरा जो कंडीशन है वो देख लेते हैं। And by forty four the double product of its digit. अगर हम इसके sum sum of its digit and by forty four the double product of its digit, ठीक है, अगर हम लोग इसका सम ले लेते हैं, कितना इन दोनों का ये है, दोनों का सम, ये दोनों का प्रोडक्ट देख लेते हैं, सेवेंटी टू हमारे पास है ना डिजिट, जो सबसे पहला ऑप्शन हमने चूज किया, तो इन दोनों का जो मल्टीप्लाई किया प्लस डबल बोल रहे हैं ना, डबल प्रोडक्ट ऑफ डिजिट्स, तो प्लस सेवेंटी टू कितना आ जाएगा आपको फोर्टीन। अब फोर्टीन माइनस करके देखते हैं हम लोग बहत्तर में से, तो बहत्तर से जब हम लोग सॉरी चौदह और प्लस कितना आ जाएगा चौदह, तो कितना हो जाएगा अट्ठाईस। अब अट्ठाईस इसमें से माइनस करके देखते हैं तो अट्ठाईस जब हमने माइनस किया तो ये आ जाएगा आपका कितना चौवालीस। तो ये भी सेटिस्फाई कर रहा है, फोर्टी फोर होना चाहिए हमारा, ठीक है। तो फोर्टी फोर ये हमारा क्या कर रहा है, सेटिस्फाई कर रहा है। तो इसका मतलब क्या है कि जो ऑप्शन हमने चुना था वो ए ऑप्शन क्या है यहाँ से करेक्ट है, ठीक है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स आई होप आपको ये क्वेश्चन, जितने भी मैंने क्वेश्चन करवाए हैं इसमें वो सारे समझ में आ गए होंगे। ये जो सवाल था ये इस वीडियो का अंतिम सवाल था, और आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज़ आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और अगर आप इस चैनल पर पहली बार देख रहे हैं, पहली बार आप इस चैनल पे हो, तो अगर आपको पसंद आता है तो प्लीज़ यार लाइक भी ज़रूर कर देना और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर ज़रूर करना। तो एट लास्ट दोस्तों, thank you so much for watching my video and best of luck for your future.